Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं anatomy of ear. हम आउटर ear और मिडल ear को डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, फिर से एक बार हम रिवाइज करेंगे, उसके बाद हम डिटेल में स्टडी करेंगे inner ear का स्ट्रक्चर किस तरीके से होता है। तो सबसे पहले हम आउटर ear को डिस्कस करते हैं और मिडल ear को, उसके बाद inner ear हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, ऑल्दो हम आउटर ear मिडल ear को डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियोज़ में, फिर भी हम रिवाइज कर लेते हैं। तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये ओवरऑल स्ट्रक्चर है ear का। ठीक है, तो हम इसको डिस्कस करते हैं। यहाँ पे आप जो देख रहे हो, ये जो आपको स्ट्रक्चर जो विजिबल है, यानी कि हमारे हेड के दोनों तरफ जो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है ear का, वो हमारा विजिबल होता है। ठीक है, हम उसे देख पा रहे हैं। तो वो जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ये जो आउटर पार्ट होता है ear का, वो होता है ऑरिकल, या इसे पिना भी बोला जाता है। ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं पिना या फिर ऑरिकल। ये जो नीचे की तरफ स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, इसे हम बोलते हैं लोब्यूल, या इसको ऑरिकुलर लोब्यूल भी बोला जाता है, या ear लोब भी इसे बोला जाता है। बेसिकली बनता है एडिपोज टिश्यू से, यानी कि फैट टिश्यू से, फैट सेल से ये बनता है। ठीक है, जहाँ पे पियर्सिंग वगैरह होती है तो ये एरिया प्रेजेंट होता है नीचे की तरफ। ठीक है, हमारा जो ear है बेसिकली वो साउंड वेव को कलेक्ट करने का काम करता है। तो इसमें रिजेस प्रेजेंट होती है, आपने देखा होगा फोल्ड यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं ear के अंदर। ठीक है, तो जो सबसे आ, बड़ा फोल्डिंग है या बड़ा रिज होता है, हम उसे कहते हैं हेलिक्स। तो ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, हम इसे कहते हैं हेलिक्स। ठीक है, अब आते हैं कोंका पे। ये जो ear के अंदर ओपनिंग होती है, ठीक है, इसे हम बोलते हैं कोंका। ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं कोंका। नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये जो कनाल आपको दिखाई दे रही है, इसे हम बोलते हैं एक्सटर्नल ऑकॉस्टिक मीटर्स या फिर एक्सटर्नल ऑडिटोरी मीटर्स, या इसको ऑडिटोरी कैनाल भी बोला जाता है, या फिर इसको ear कैनाल भी बोला जाता है। ठीक है, तो ये जो कैनाल होती है, फर्दर इसके भी दो पार्ट होते हैं, outer and inner. Outer cartilaginous part और इनर बोनी पार्ट, दो तरीके से ये प्रेजेंट होती है। ये जो आउटर पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे फॉर्मेशन होता है वैक्स का। ठीक है, आ, हमने वैक्स के बारे में पढ़ा है, ear वैक्स जिसे बोलते हैं, जो कि बेसिकली हमारे ear को बाहर की डस्ट से या बैक्टीरिया से या फंजाई से, किसी भी तरीके के इन्फेक्शन से या एंटीजन एंटर ना हो, उससे हमारी बॉडी को प्रिवेंट करता है, या हम बोले हमारे ear को प्रिवेंट करने का काम करता है ear वैक्स। तो आउटर कार्टिलेजिस पार्ट में ही जो है ear वैक्स बनता है।
जो इनर बोनी पार्ट होता है वहाँ पे सिबेसिस ग्लैंड प्रेजेंट होती है, ईयर वैक्स वहाँ पे फॉर्म नहीं होता है। बाहर, बाकी जो बाहर की तरफ जो है आउटर कार्टिलेजस पार्ट, वहाँ पे ईयर वैक्स भी बन रहा है और सेबेसियस ग्लैंड भी प्रेजेंट होती है और फाइन हेयर भी वहाँ पे प्रेजेंट है। लेकिन इनर बोनी पार्ट जो है वहाँ पे सेबेसियस ग्लैंड प्रेजेंट होती है, मतलब सीबम वहाँ पे सिक्रेट होगा और फाइन हेयर प्रेजेंट होती है, लेकिन वैक्स का फॉर्मेशन वहाँ पे नहीं हो रहा है, ठीक है। ओके, तो यहाँ तक जो आप देख रहे हो ये क्या है, आउटर ear की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। अब हम इसको कार्टिलेजस पार्ट क्यों बोलते हैं, हम एक्सटर्नल अकोस्टिक मीटस या फिर ऑडिटरी कैनाल की बात करें, ये वाले पार्ट की अगर हम बात करें तो हम इसे कार्टिलेजस पार्ट क्यों बोलते हैं, क्योंकि आउटर पार्ट में आप देखिए यहाँ पे कार्टिलेज प्रेजेंट है, तो हम इसे बोलते हैं outer cartilaginous part. Inner bony part यानी कि ये टेम्पोरल बोन के अंदर प्रेजेंट होती है, तो हम इसे बोलते हैं इनर बोनी पार्ट, ठीक है। तो ये हो गया आउटर ear के बारे में, ठीक है। इस तरीके से आउटर ear में पार्ट प्रेजेंट होते हैं और उनका क्या-क्या फंक्शन होता है ये हमने डिस्कस कर लिया। अब आते हैं मिडल ear पे। मिडल ear में क्या प्रेजेंट होता है, मिडल ear की शुरुआत होती है टेम्पैनिक मेम्ब्रेन से, टेम्पैनिक मेम्ब्रेन से, या इसे ear ड्रम भी बोलते हैं, हिंदी में हम इसे कान का पर्दा कह देते हैं, ठीक है। तो इसकी शुरुआत होती है टेम्पैनिक मेम्ब्रेन से। अब ये टेम्पैनिक मेम्ब्रेन एक तो काम करती है वाइब्रेशन का, ठीक है, और दूसरा ये क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है ऑडिटरी कनाल। ये जो हमने डिस्कस किया ऑडिटरी कनाल को मिडल ear से सेपरेट आउट करने का भी काम कौन करता है, टेम्पैनिक मेम्ब्रेन, ठीक है। टेम्पैनिक मेम्ब्रेन जो होती है सेमी ट्रांसपेरेंट होती है, बहुत ही डेलिकेट होती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये जो बोन प्रेजेंट होती है जो कि अटैच होती है टेम्पैनिक मेम्ब्रेन से, यानी कि टेम्पैनिक मेम्ब्रेन जब मूव करेगी या वाइब्रेट करेगी, क्योंकि यहाँ से जो है साउंड वेव आ रही है, ठीक है, ear से साउंड वेव अंदर की तरफ आ रही है, तो इसकी वजह से जो टेम्पैनिक मेम्ब्रेन होगा या टेम्पैनिक या हम बोले ear ड्रम होगा, ये वाइब्रेट करेगा और इससे जो बोन अटैच होंगी, कौन कौन सी बोन अटैच है, मेलस, इंकस और स्टेपस, ठीक है। तो आप इसको एम आई एस से याद कर सकते हो, ठीक है। तो ये अटैच होती हैं, इनका अरेंजमेंट भी हम मिडिल ear जब हमने डिस्कस किया तो हमने पढ़ लिया था किस तरीके से प्रेजेंट होती हैं, तो एक दूसरे से कहीं ना कहीं अटैच होती हैं। ये जो स्टेपस होती है हमारे बॉडी का सबसे छोटी बोन होती है ये, और इसको स्टीरअप भी बोलते हैं एज because इसका आप स्ट्रक्चर देखोगे तो ये हैंडल की तरफ हो, तरह होता है, तो इसी से इसका नाम आया है स्टीरअप, ठीक है। तो इनका अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से होता है कि एक दूसरे से ये अटैच होंगी, क्लियर है। अब हम बात करते हैं ऑस्टेशियन ट्यूब, ठीक है। ऑस्टेशियन ट्यूब ये जो आपको दिखाई दे रही है, ऑस्टेशियन ट्यूब यहाँ पे प्रेजेंट होती है।
ये क्या काम करती है, ये ने-, नेजोफेरेंक्स तक जाती है और वहाँ से जो है एयर को अंदर की तरफ लेकर के आती हैं। इससे क्या होगा, आप देखिए एयर के अंदर आ रही हैं साउंड वेव्स, ठीक है, और इधर से आएगी एयर नेजोफेरेंक्स से। जो यूस्टेशियन ट्यूब है ये, अ, ear को कनेक्ट कराती है, एक कनेक्शन बनाती है एक तरीके का, नेजोफेरेंक्स तक लेकर के जाती है, वहाँ से एयर वापस आती है। तो क्या होता है, ये जो ear ड्रम है, ये जो ear ड्रम आप देख रहे हो यहाँ पे, इसको बैलेंस करने का काम करती है, क्योंकि बाहर से तो साउंड वेव आ रही है लेकिन, अ, अंदर से भी जब तक इक्वल नहीं होगा तब तक प्रॉब्लम आ सकती है, बैलेंस नहीं हो पाएगा। तो ये एक तरीके से वही काम करता है यूस्टेशियन ट्यूब। ये बोन्स का अरेंजमेंट हम देख चुके हैं। तो ये होता है मिडल ear. तो यहाँ तक आउटर ear है, ये मिडल ear है। अब हम inner ear के बारे में बात करेंगे। inner ear में कौन-कौन से पार्ट होते हैं वो देख लेते हैं। सेमी सर्कुलर किनाल होती है, इनका अरेंजमेंट हम लोग डिस्कस करेंगे किस तरीके से होता है। और ये जो कोइल्ड स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, ये वाला जो स्नेल की तरह दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलते हैं cochlea, ठीक है। और यहाँ पे इस एरिया में प्रेजेंट होते हैं वेस्टिब्यूल, ठीक है, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। और ये जा रही है वेस्टिबुलर नर्व, ठीक है, और ये होती है यहाँ पे कॉक्लियर नर्व। तो इसी पार्ट को अब हम डिस्कस करते हैं। आउटर ear, मिडल ear हम पढ़ चुके हैं, अब inner ear को हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं इंटरनल ear के बारे में, या फिर हम बोले inner ear के बारे में, ठीक है। इंटरनल ear या फिर inner ear के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हमने ear का स्ट्रक्चर देखा था, यानी कि हमने डिस्कस किया था आउटर ear के बारे में। ये जो आप पोर्शन देख रहे हो ear का, ये है आउटर ear, ठीक है, और यहाँ पे मिडल ear. अब जो हम डिस्कस करने वाले हैं inner ear, ये पोर्शन अभी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमने इस डायग्राम को ड्रॉ किया हुआ है, इसी को हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे inner ear की। inner ear जो होता है उसमें फर्दर तीन पार्ट होते हैं। कौन-कौन से? पहला आता है सेमी सर्कुलर डक्ट, दूसरा आता है वेस्टिब्यूल। तो वेस्टिब्यूल जो है यहाँ पे प्रेजेंट है वेस्टिब्यूल, इसमें भी फर्दर दो पार्ट हैं, यूट्रिकल और सेकुला, ठीक है, इन्हीं दोनों से बनता है वेस्टिब्यूल। अब बात करते हैं तीसरे पार्ट की, cochlea. ये जो आपको कोइल्ड पार्ट दिख रहा है इनर का, inner ear का, ये होता है cochlea, ठीक है। तो इसमें तीन पार्ट होते हैं, inner ear में तीन पार्ट होते हैं, semi circular duct, vestibule and cochlea. तो पहला पार्ट हो गया सेमी सर्कुलर डक्ट, दूसरा हो गया वेस्टिबुल, तीसरा हो गया cochlea, ठीक है। तो सेमी सर्कुलर डक्ट जो है फर्दर ये भी तीन पार्ट की होती है। कौन कौन से? Anterior semi circular duct, lateral semi circular duct और पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर डक्ट। आप ये देखोगे कि ये तीनों ही एक दूसरे से 90 डिग्री के एंगल पे प्रेजेंट होती हैं। जैसे कि एंटीरियर सेमी सर्कुलर डक्ट जो होगी वो इस तरीके से प्रेजेंट है और लेटरल सेमी सर्कुलर डक्ट है इसके 90 डिग्री पे ये प्रेजेंट होगी और पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर डक्ट जो होगी वो भी इसके 90 डिग्री पे प्रेजेंट होगी। बेसिकली ये बैलेंसिंग का काम करती है, हमारी बॉडी को पोस्चर जो होता है उसको मेंटेन रखने का काम होता है, बैलेंस को बनाने का काम होता है। तो ये फंक्शन होता है सेमी सर्कुलर डक्ट का, ठीक है। और वेस्टिबुल का भी फंक्शन यही होता है। वेस्टिबुल में फर्दर दो पार्ट आते हैं, यूट्रिकल और सेकुला। हमारा जो inner ear होता है हम उसे लेब्रिंथ के नाम से भी जानते हैं, लेब्रिंथ, ठीक है। तो आप ये देखोगे कि inner ear जो है उसमें फ्लूइड भरा रहता है, ठीक है। फ्लूइड भी दो तरीके का होगा, हम इसके बारे में बात करेंगे। तो पहले बात करते हैं बोनी लेब्रिंथ। आप जब देखोगे तो यहाँ पे आपको पर्पल कलर की शेड दिख रही है बाहर की तरफ, ठीक है। ये बाहर की तरफ पर्पल कलर आपको दिखाई दे रहा है, यह है बोनी लेब्रिंथ, यानी कि inner ear जो है बाहर से चारों तरफ से कवर है बोनी लेब्रिंथ से, ठीक है। बोनी लेब्रिंथ प्रेजेंट है और अंदर की तरफ ये जो ब्लू कलर में आपको दिखाई दे रहा है ये होता है मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ, ठीक है, मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ। फर्दर यहाँ पे जो है यानी कि बोनी लेब्रिंथ में हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे भी फ्लूइड प्रेजेंट होता है और मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ के अंदर भी फ्लूइड प्रेजेंट रहता है। और ये जो मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ है बोनी लेब्रिंथ के अंदर प्रेजेंट, आप देख सकते हो डायग्राम के अंदर, ठीक है, बाहर की तरफ पर्पल है और अंदर की तरफ ब्लू दिखाई दे रहा है। तो ये जो मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ है बोनी लेब्रिंथ के अंदर प्रेजेंट रहती है, ठीक है। और जो बोनी लेब्रिंथ है इसके अंदर जो है पेरी लिम्फ प्रेजेंट होता है, एक तरीके का फ्लूइड बाहर की तरफ, यानी कि एक्सटर्नल फ्लूइड है, तो इसमें सोडियम आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा रहती है। और जो मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ है इसके अंदर जो है एंडोलिम्फ नाम का फ्लूइड प्रेजेंट रहता है और ये इन इनर हम बोल सकते हैं इनर फ्लूइड होता है, इंटरनल फ्लूइड होता है, तो इसमें जो है पोटेशियम आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा रहती है। पर अभी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत यह है कि बोनी लेब्रिंथ और मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ प्रेजेंट है inner ear के अंदर, ठीक है। तो ये हो गया सेमी सर्कुलर डक्ट के बारे में हमने डिस्कस किया। और वेस्टिबुल में दो चीज़ें हमें याद रखनी है, यूट्रिकल और सेकुला। अब हम बात करते हैं cochlea की। तो cochlea जो है इसको हम अलग से डिस्कस कर रहे हैं। इसका अगर हम टीएस काटेंगे, ठीक है, तो ये किस तरीके का दिखाई देता है वो हम डिस्कस करेंगे।
एक और डायग्राम से हम इसको थोड़ा अच्छे से समझ पाएंगे। जैसे कि सेमी सर्कुलर कनाल के बारे में हमने डिस्कस किया, तीन तरह की, की होती है, एंटीरियर, पोस्टीरियर एंड लेटरल, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि ये जो सेमी सर्कुलर कनाल्स हैं, आप देखोगे एक इसका जो पार्ट है ये नैरो है, वहीं पे जाकर के यहाँ पे ब्रॉड हो जाती है, इसको हम बोलते हैं एम्पुलाई। यहाँ पे जो है सेंसरी ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, यहाँ हम बोलेंगे कि सेंसरी hearing ऑर्गन यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। और वेस्टिबुल की हमने बात करी थी, यूट्रिकल और सेकुलर दो तरीके के इसमें पार्ट होते हैं। एंडोलिम्फ के बारे में भी हमने डिस्कस किया था, अंदर की तरफ यानी कि मेम्ब्रेन्स के बारे में हमने डिस्कस किया था। यहाँ पे एंडोलिम्फ प्रेजेंट होता है, बाहर की तरफ पेरीलिम्फ प्रेजेंट रहेगा, ठीक है। ये वाला जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये है cochlea, इसको हम अलग से पढ़ रहे हैं। इस वाले पोर्शन में हम लोग देखेंगे cochlea का सेक्शन काट करके कि किस तरीके से इसमें पार्ट प्रेजेंट होते हैं। तो हमने यहाँ पे सेक्शन कट किया हुआ है cochlea का, आप डायग्राम में देख सकते हो, यानी कि cochlea प्रेजेंट है, कोइल्ड पार्ट जो प्रेजेंट होता है inner ear के अंदर, उसको हमने सेक्शन में जब हम इसको कट करते हैं तो किस तरीके से ये दिखाई देता है वो हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डायग्राम में, हम जूम करके इसको देख लेते हैं, इस तरीके से प्रेजेंट है ये। और यहाँ पे बेसिकली तीन चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ये आपको जो पोर्शन दिखाई दे रहा है ब्रॉड एरिया, इसको हम बोलते हैं स्केला वेस्टिबुलाई, ठीक है। और यह है स्केला मीडिया, जहाँ पे कोक्लियर डक्ट निकलती है मीडिया से, स्केला मीडिया से निकलती है। और थर्ड इसमें प्रेजेंट है स्केला टिम्पनी, ठीक है। तो तीन चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, स्केला वेस्टिबुलाई, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पनी। तो स्केला मीडिया से जो है कोक्लियर डक्ट निकलती है, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट inner ear के बारे में। ओके, अब हम रिवाइज कर लेते हैं inner ear को, कौन-कौन से इसमें पार्ट होते हैं। तो जो inner ear है इसको लैब्रिंथ भी बोला जाता है। अगर आपने कभी खेला हो तो लैब्रिंथ एक गेम भी होता है। तो इसका जो स्ट्रक्चर होता है, इसका जो शेप होता है वो बड़ा ही कॉम्प्लेक्स होता है, इसीलिए इसको लैब्रिंथ भी बोला जाता है, ठीक है। It consist of two parts, दो इसके पार्ट होते हैं, कौन-कौन से, the bony labyrinth and membranous labyrinth, तो इसके पार्ट होते हैं। अब बोनी लैब्रिंथ क्या है, series of cavities within the petrous part of the temporal bone. ये टेम्पोरल बोन में प्रेजेंट है तो इसको हम बोनी लैब्रिंथ बोलते हैं। और मेम्ब्रेनस लैब्रिंथ क्या है, a series of communicating membranous sac that duct contained within the bony cavities, ठीक है। तो इसके दो पार्ट होते हैं inner ear के, कौन-कौन से, bony labyrinth and membranous labyrinth.
Inner ear जो होता है उसमें फ्लूइड प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो उसी फ्लूइड के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। हमने अभी पढ़ा है मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ के बारे में और बोनी लेब्रिंथ के बारे में। तो जो बोनी लेब्रिंथ होती है उसके अंदर प्रेजेंट होता है मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ, ठीक है। मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ के अंदर भी फ्लूइड प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं एंडोलिम्फ, उसे हम बोलेंगे एंडोलिम्फ। अब हमने ये भी पढ़ा है कि जो मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ होता है वो बोनी लेब्रिंथ के अंदर प्रेजेंट है, इट मीन्स उन दोनों के बीच में स्पेस होगा और उस स्पेस में प्रेजेंट होगा पेरीलिम्फ, ठीक है। पेरीलिम्फ जो है एक तरीके का एक्सटर्नल फ्लूइड है, तो वो जो है रिच होगा सोडियम आयन में, और जो एंडोलिम्फ है वो इंटरनल फ्लूइड है तो वो रिच होगा पोटेशियम आयन में, ठीक है। तो इस तरीके से फ्लूइड प्रेजेंट रहते हैं दो तरीके के, perilymph and endolymph. Inner ear में दो तरीके के फ्लूइड प्रेजेंट होंगे, पेरीलिम्फ एंड एंडोलिम्फ। और लेब्रिंथ में हमने डिस्कस किया है मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ और बोनी लेब्रिंथ। बोनी लेब्रिंथ बाहर की तरफ है और मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ जो होगी वो उसके अंदर प्रेजेंट होगी। क्लियर है? तो बेसिकली इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है anatomy of ear, basically in inner ear के बारे में हम लोगों ने पढ़ा है। तो आउटर ईयर, मिडल ईयर और inner ear हम स्ट्रक्चर पूरा देख चुके हैं। नेक्स्ट वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे physiology of hearing, ये प्रोसेस किस तरीके से होता है, ठीक है। तो आउटर ईयर, ये है मिडल ईयर और ये हो गया inner ear. इसको हम कंप्लीट डिस्कस कर चुके हैं, कौन-कौन से इसमें पार्ट होते हैं और इनका फंक्शन क्या होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I see you in the next one.